Welcome dear students, section B creative writing skills question third होता है इसके लिए। यहाँ पर आप लोगों को कोई एक क्वेश्चन करना रहता है दो में से, और याद रखो ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये 5 मार्क्स के लिए पूछा जाता है। हम लोग बात कर रहे हैं CBSE class 12th English exams की जो 2023 में कंडक्ट होने वाले हैं। हम लोग पढ़ रहे हैं CBSE का सैम्पल क्वेश्चन पेपर, क्योंकि ये क्वेश्चन पेपर अगर हम लोग देखें कि किस तरह से सॉल्व होता है तो हमको जो हमारे मेन एग्जाम्स हैं उन्हें करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी, काफ़ी मदद मिलेगी। इससे पहले दो सेपरेट लेक्चर्स में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 को सॉल्व किया, उसे हम लोगों ने अच्छे से समझा। इस वाली वीडियो में आ, सैम्पल क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन जो थर्ड है तो उसका हम लोग पहले वाला ऑप्शन कर रहे हैं। 5 मार्क्स, ज़्यादा से ज़्यादा 3 मिनट में आप लोग ये वीडियो देख करके ले सकते हैं। ओके, अब देखिए एग्जाम्स में क्वेश्चन कुछ इस तरह से आपके सामने होगा। ये थर्ड है जो क्वेश्चन नंबर है, यहाँ पर सेक्शन बी है क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स, 20 मार्क्स के लिए सेक्शन होगा, लेकिन ये वाली जो क्वेश्चन है ये 5 मार्क्स के लिए है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, अब करना क्या है तो सबसे पहले तो ये देखो कि कोई एक करना है। यहाँ पर लिखा है attempt any one from A and B given below, तो हम लोग ये वाला ए है इसी को करते हैं। ओके, एग्जाम्स में आपने क्या करना, ए और बी दोनों पर एक नज़र डालना ताकि आप लोगों को समझ आए इजी कौन से वाला है, सिंपल कौन से वाला है, और आप उसके साथ जा सकें। Okay, you are Josly Matthew, the president of the school book club, आप ये हैं। Okay, the club is organising a drive for promoting reuse of study materials and books. तो ये जो क्लब है ये क्या कर रहा है, ऑर्गेनाइज कर रहा है, एक ड्राइव है काय के लिए, जो स्टडी मटेरियल्स है, जो बुक्स है, उनको वापस कैसे हम लोग इस्तेमाल में ला सकते हैं। ड्राफ्ट अ नोटिस, तो बात का खुलासा क्या है, समरी क्या है, आपने एक नोटिस बनानी है इन अबाउट 50 वर्ड्स, ये इंपॉर्टेंट है। ऐसे मत करना कि एक बार लिखना स्टार्ट किया तो रुके ही नहीं, 50 वर्ड्स का ध्यान रखना है। For the school notice board addressing students of classes 10th and 12th, ठीक है, किन के लिए हम लोग नोटिस बना रहे हैं, 10th and 12th। Informing them about this drive, और उन्हें बताना है कि देखो भैया हम ऐसी ड्राइव जो है तो ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। एंड अर्जिंग देम, और उनको अर्ज करना है, कन्विंस करना है, समझाना है उन्हें to contribute to the endeavour. Endeavour का मीनिंग होगा ट्राई। हम जो ये uh, एक ट्राई कर रहे हैं इसमें तुम क्या मदद कर सकते हो, हमें बुक्स दे सकते हो, हमें स्टडी मटेरियल दे सकते हो। Mention how the donated books would benefit a charitable cause, किस तरह से जो बुक्स डोनेट की जाएंगी वो किस तरह से हेल्प करेगी। ओके, अब यहाँ पर हम लोग सबसे पहले ये देखते हैं कि करना क्या है, हम लोगों ने ध्यान में रखना है 50 वर्ड्स, ये हमारी वर्ड लिमिट है। याद रखो अगर कोई क्वेश्चन 50 वर्ड्स के लिए पूछा जाए और आप उस पर 100, अ, वर्ड्स लिखते हो तो पहले तो अपने, अ, टाइम का आप नुकसान कर रहे हो, ओके, क्योंकि बाद के क्वेश्चंस के लिए आपके पास टाइम नहीं बचेगा। और दूसरे आप एग्जामिनर सर को चैलेंज कर रहे हो कि लो भैया आपने 50 मांगे थे तो हम 100 दे रहे हैं, यहाँ पर आप हमारी निकालो, स्पेलिंग मिस्टेक्स निकालो, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स निकालो या कंटेंट की मिस्टेक्स निकालो। तो ओवर स्मार्ट नहीं बनना है। द वर्ड नोटिस, आपके आंसर में नोटिस ये वर्ड कहीं तो भी ऊपर आना चाहिए। डेट लिखना है, हेडिंग लेना, अ, लेना है आप लोगों ने, राइटर्स नेम एंड डेसिग्नेशन ये वाली चीज़ मेंशन करना है। और नोटिस में आपने कुछ बेसिक मुद्दों को बताना है, जैसे कि क्या, कब, कहाँ, कैसे, ये, ये क्वेश्चंस के आंसर्स, अ, जैसे नोटिस पढ़ने वाले को मालूम हो जाना चाहिए, ओके। तो हम लोग आंसर की शुरुआत ऐसे कर सकते हैं, Nehru memorial public school Aurangabad notice. मैंने बताया था कि टाइटल है और एक, अ, नोटिस ये वर्ड आपके आंसर में कहीं तो भी आ जाना चाहिए। बाद में डेट मेंशन की हमने नाइन्थ नवंबर 2022, ओके। अब लिख रहे हैं हम लोग reuse of study material and books drive. ये जो ड्राइव है ये किस लिए है, ताकि जो स्टडी मटेरियल है, जो बुक्स है, तो वो वापस, अ, स्टूडेंट्स के काम में आ सकें, ठीक है। All the students of class tenth and twelfth are informed कि सभी स्टूडेंट्स को इस नोटिस के थ्रू ये इन्फॉर्मेशन दी जाती है that a drive is being organised, कि हम लोग एक ड्राइव कर रहे हैं for promoting reuse of study materials and books, ताकि जो स्टडी मटेरियल्स है, जो बुक्स है, उनका रीयूज़ आगे बढ़े, प्रमोट हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मालूम हो। बाय बुक क्लब, किसके थ्रू हो रहा है ये book club, at 11 A M to 1 P M, 11 से 1 इसकी टाइमिंग है। In the school ground on the twelfth of November 2022। कब है ये? ट्वेल्थ ऑफ नवंबर 2022। कहाँ पर है? स्कूल के ग्राउंड में, ठीक है। डेट्स में थोड़ा सा केयरफुल रहना, ऐसा ना हो कि आप 12 नवंबर को नोटिस निकालें कि 9 नवंबर को हमने रखा है, वो एक जोक हो जाएगा। It will surely be a pleasure for us, हमारे लिए काफ़ी खुशी की बात होगी, that our donations of study materials and books will be used for charity purpose, कि हमारी जो बुक्स वगैरह हैं तो वो किसी और के काम आ रही हैं। जोजली मैथ्यू, यहाँ पर देखिए ये नाम हमको क्वेश्चन से मिला था और लास्ट में हमने डेसिग्नेशन लिखा है, प्रेसिडेंट है स्कूल बुक क्लब के। एक, अ, नज़र आप इस पर डालें तो एक परफेक्ट नोटिस है, यहाँ पर एग्जामिनर्स आपके मार्क्स कट नहीं कर सकते, ओके। चैनल हमारा उसे सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबाएं ताकि आगे भी आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने मिले। और वीडियो को लाइक कमेंट करके एटलीस्ट 2 बंदों के साथ शेयर करें और वीडियो देखने के लिए आपका थैंक्स।